मेरे पास है दो प्यारा सा स्मार्टफोन Vivo V27 और OnePlus Nord 2T। दोनों फोन आता है अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज में, इसलिए तो बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज है ये दोनों फोन लेकर। आज इस वीडियो में दोनों फोन के बीच डिटेल कंपेयर करूंगा और मैं आपको बताऊंगा किसका डिस्प्ले अच्छा है, किसका कैमरा अच्छा है और कौन सा फोन गेमिंग के लिए सबसे अच्छा होता है। चलिए दोस्तों, ये जो कंपैरिजन शुरुआत करता हूँ दोनों फोन की डिस्प्ले से, आप भी शुरुआत कर दीजिए इस वीडियो को लाइक करके। सारे फोन को मैं खुद परचेस करके रिव्यू करता हूँ, आप मेरे ऊपर ट्रस्ट कर सकते हो। अगर आपको चाहिए अच्छा डिस्प्ले फोन तो आपको जाना चाहिए वीवो के साथ। ऐसे भी वीवो का फोन आता है 6.78 inch full HD plus AMOLED panel के साथ और इसमें है 60 डिग्री कर्व डिस्प्ले। ऑब्वियसली इस फोन में आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो। OnePlus का फोन आता है 6.43 inch full HD plus AMOLED panel के साथ, इसमें भी आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो, लेकिन ये जो फोन आता है फ्लैट डिस्प्ले के साथ। दोनों फोन का ब्राइटनेस बहुत ही अच्छा लगा है, आउटडोर पर यूज करोगे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। वीवो में है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, OnePlus में है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। दोनों फोन में वाइड वाइन एल वन और H D R ten plus का सपोर्ट भी है। अब दोनों फोन में यूट्यूब का वीडियो को 4K में देख सकते हो। यहाँ पर एक वीडियो सैंपल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो बेटर कलर कॉन्ट्रास्ट और बेटर डिटेलिंग दिखाई दे रहा है वीवो के अंदर। क्योंकि दोस्तों अगर आप मूवी या वीडियो ज्यादा देखते हो तो आपके लिए परफेक्ट डिस्प्ले प्रेजेंट कर रहा है Vivo V27। और एक चीज में जो फोन है परफेक्ट बन जाता है जो है गेमिंग परफॉर्मेंस में। ऐसे भी जो फोन आता है मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से बहुत ही पावरफुल चिपसेट के साथ 7200 चिपसेट के साथ आता है, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.8 गीगाहर्ट्ज में 4 नैनोमीटर पर बना हुआ है। और OnePlus का फोन आता है मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से 1300 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 3 गीगाहर्ट्ज में। दोनों फोन का AnTuTu score side by side देख सकते हो। अंतुतु स्कोर में जैसे डिफरेंस है यहाँ पर परफॉर्मेंस में भी डिफरेंस मिलेगा। ऐसे दोनों फोन में आप PUBG mobile जैसा गेम 60 FPS में खेल सकते हो, लेकिन जब आप गेम खेलोगे यहाँ पर बेटर स्मूथनेस और बेटर परफॉर्मेंस मिलता है वीवो के अंदर। ऐसे भी वीवो में जो जायरो मिलता है OnePlus से बेटर भी है। वीवो की फोन में अब घंटे तक गेम खेलो फोन ओवरहीट नहीं होता है। ऐसे भी दोनों फोन का बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है eight G B one twenty eight G B variant से, लेकिन वीवो का फोन आता है L P D D R five RAM के साथ और इसमें U F S three point one का स्टोरेज टाइप है। OnePlus का फोन आता है L P D D R four X RAM के साथ, इसमें U F S three point one का स्टोरेज टाइप है। ओवरऑल दोस्तों अगर आप गेमर हो, अगर आप फोन को थोड़ा हेवी में यूज करते हो तो आपके लिए बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा Vivo V27। अब बात करते हैं कैमरा में कौन सा फोन बेस्ट होता है। ऐसे भी दोनों फोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ। दोनों फोन में सेम मेगापिक्सल मिलता है, 50 megapixel primary sensor, 8 megapixel ultrawide और 2 मेगापिक्सल है। दोनों फोन में वॉइस मिलता है और दोनों फोन की बैक कैमरा से आप 4K में 30 FPS वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। पहला आप लोग वीडियो सैंपल देख लीजिए।
दोनों फ़ोन में वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है full H D sixty F P S में।
तो आप यहाँ पर लाइटिंग पोजीशन, कलर कॉन्ट्रास्ट देख सकते हो। मुझे तो वीवो का जो आउटपुट है वो अच्छा लग रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कौन सा फ़ोन में ऑटो फोकस ज़बरदस्त काम कर रहा है। मैं साउंड को स्विच करके सुना दूंगा, साउंड का भी आइडिया आपको लग जाएगा।
आपने तो वीडियो और ऑडियो सैंपल सुन लिया है, अगर आपको अभी तक पता नहीं चल रहा है किसका कैमरा क्वालिटी अच्छा है, चलिए दोस्तों कुछ फोटो सैंपल के जरिए मैं आपको समझाता हूँ किसका कैमरा अच्छा है। अब यहाँ पर देख सकते हो स्किन टोन का कलर को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है वीवो का फोन। वीवो का फोन ह्यूमन फोटो को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। उसी के साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हो स्काई की कलर जो है वीवो की फोन में बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाई दे रहा है। कुछ नेचुरल फोटो, कुछ फ्लावर के फोटो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पर सारे फोटो में बेटर कलर कॉन्ट्रास्ट और बेटर डिटेलिंग दिखाई दे रहा है वीवो के अंदर। फोटो को मैं जूम करके दिखा रहा हूँ दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो OnePlus से बेटर डिटेलिंग वीवो में मिलता है। ऐसे भी डायनामिक रेंज की तरफ देखा जाए दोनों फोन अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है, लेकिन डायनामिक रेंज में जो कलर कॉन्ट्रास्ट मिलता है वीवो का फोन वो बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करता है। दोनों फोन की सेल्फी कैमरा में मेगापिक्सल में डिफरेंस है। वीवो का फोन आता है 50 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ, OnePlus का फोन आता है 32 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ। वीवो की सेल्फी कैमरा से आप 4K में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो, OnePlus की सेल्फी कैमरा से आप फुल एचडी में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। अब यहाँ पर देख सकते हो स्किन टोन का कलर और यहाँ पर डायनामिक रेंज को अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है वीवो का फोन। वीवो की फोन में डिटेलिंग जबरदस्त मिलेगा क्योंकि इसमें ज्यादा मेगापिक्सल मिलता है। मैं सनलाइट में वीडियो को रिकॉर्ड किया था, आप यहाँ पर देख सकते हो स्किन टोन का कलर को कौन सा फोन अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है। कुछ फोटो सैंपल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। सन को पीछे रखकर मैंने फोटो खींचा था, आप यहाँ पर देख सकते हो लाइटिंग पोजीशन को वीवो जो है कितनी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज कर रहा है। डायरेक्ट सनलाइट में मैंने फोटो खींचा था, यहाँ पर फोटो को मैं जूम कर रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो बेटर डिटेलिंग भाई ऑब्वियसली वीवो के अंदर आपको मिल जाएगा। दोनों फोन की प्रोटेक्ट मोड में कुछ फोटो खींचा था, आप यहाँ पर देख सकते हो डायनामिक रेंज को OnePlus जो है बहुत ही बेहतरीन मैनेज कर रहा है, लेकिन वीवो जो है इतनी अच्छी तरीके से मैनेज नहीं कर रहा है। दोनों फोन बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और दोनों फोन की प्रोटेक्ट मोड में डायनामिक रेंज बहुत ही अच्छा मिलता है। ओवरऑल दोस्तों फोटो या वीडियो के मामले में मुझे वीवो का फोन सबसे अच्छा लगा है। मैं वीवो की फेवर में बात नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, सचमुच वीवो का जो कैमरा क्वालिटी है अंडर 30,000 रुपीज में सबसे अच्छा है। और एक चीज के मामले में वीवो का फोन अच्छा बन जाता है जो है डिजाइन में। वीवो का फोन देखने में काफी खूबसूरत है, पतला है, हल्का है, हाथों में कंफर्टेबल फील देता है। अगर इस फोन को हाथों में लॉन्ग टाइम के लिए यूज करोगे तो दर्द महसूस नहीं होगा। इसके पीछे की तरफ कलर चेंजिंग बैक मिलता है, क्योंकि जब यूवी लाइट पड़ता है कलर चेंज होता है और जब कलर चेंज करता है देखने में काफी खूबसूरत लगता है। कैमरा का बाम इतना ज्यादा बाहर नहीं हुआ है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है, थ्री डी कर्व डिस्प्ले के साथ आता है। डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चिन्ह बहुत ही छोटा मिलेगा और सेंटर पंच होल है। OnePlus का डिजाइन इतना बुरा नहीं है। OnePlus का फोन वीवो के कंपैरिजन में पतला है, हल्का है और छोटा भी है, हाथों में कंफर्टेबल फील देता है। इसका जो फ्रेम है पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, पीछे की तरफ मिलता है ग्लास बैक जिसमें तो क्रैशेस वगैरह नहीं आता है, लेकिन फिंगरप्रिंट का निशान थोड़ी बहुत चला आता है।
कैमरा का बम स्लाइटली बाहर हुआ है, इसमें भी इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है जो बहुत ही फास्ट काम करता है, लेकिन फ्लैट डिस्प्ले के साथ आता है और इसमें लेफ्ट साइड कॉर्नर पर है पंच होल। डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चिन्ह इसमें बहुत ही छोटा रखा है। डिजाइन तो सबका अलग अलग चॉइस होता है। ऐसे भी दोनों फोन एंड्रॉइड 13 में रन हो रहा है। वीवो के अंदर है फनटच ओएस 13, OnePlus के अंदर है ऑक्सीजन ओएस 13। अगर आपको चाहिए अच्छा ओएस फोन तो आप OnePlus की तरफ देख सकते हो। OnePlus की ओएस में बग्स नहीं मिलता है और इसमें प्री इंस्टॉल ऐप वगैरह नहीं आता है। दोनों फोन 5G phone है, दोनों फोन में मल्टीपल 5G bands का सपोर्ट है, लेकिन दोनों फोन में 3.5 mm ऑडियो जैक नहीं है और दोनों फोन में आप SD कार्ड को यूज नहीं कर सकते हो। स्पीकर की बात किया जाए तो OnePlus का फोन आता है डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ, वीवो का फोन आता है सिंगल स्पीकर के साथ। दोनों फोन में डिफॉल्ट गूगल का डायलर मिलता है। अगर आप चाहते हो तो वीवो के फोन में वीवो के डायलर को आप आराम से यूज कर सकते हो, जिसमें कॉल रिकॉर्डिंग का अनाउंसमेंट सुनाई नहीं देता है। दोनों फोन में सार लेवल विद इन लिमिट मिलता है और हैप्टिक फीडबैक बहुत ही अच्छा मिलता है। Battery की बात किया जाए तो वीवो का फोन आता है 4600 mAh Battery के साथ और ये जो फोन है 66 वाट से चार्ज होता है। OnePlus का फोन आता है 4500 mAh Battery के साथ, ये जो फोन है 80 वाट से चार्ज होता है। अगर आपको फास्ट चार्जर फोन चाहिए तो आप OnePlus की तरफ देख सकते हो। अगर आपको थोड़ी ज्यादा एमएच की Battery चाहिए तो वीवो की तरफ देख सकते हो। ओवरऑल Battery बैकअप दोनों फोन में लगभग सेम मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आप सीधी सी बात करते हैं, 30,000 रुपीज में कौन सा फोन सबसे अच्छा है। देखो दोनों फोन की स्पेसिफिकेशन की तरफ देखा जाए, मुझे तो लग रहा है Vivo V27 सबसे अच्छा फोन है। इसका डिजाइन खतरनाक है भाई, इसका डिस्प्ले भी अच्छा मिलता है, 3D curve display के साथ आता है, इसका गेमिंग परफॉर्मेंस सबसे अच्छा मिलता है और कैमरा क्वालिटी भी सबसे अच्छा है। ओवरऑल मुझे तो लग रहा है Vivo V27 को आप परचेस कर लीजिए, जो फोन है आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा। अगर आप OnePlus के लवर्स हो तो आपके लिए एक अलग सी बात है। मुझे पूरी उम्मीद है आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर सकते हो, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर आपने अभी तक मोटो जी सेवेंटी थ्री और OnePlus Nord C two Lite का कंपेयर वीडियो नहीं देखा तो आप यहाँ पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हो, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा।